किसी ने क्या खूब कहा है, जीवन में कुछ बनना है तो विनम्र रहना सीखो, क्योंकि एक छोटे से बीज को भी ज़मीन के नीचे दबना पड़ता है पेड़ बनने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Prem P Pandey है। आज अपने चैनल पर एक नई बेहतरीन मोटिवेशनल स्टोरी लेकर के आया हूँ, जिसका शीर्षक है जीवन में विनम्रता। तो चलिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और सुनते हैं यह स्टोरी। जाकिर हुसैन के घर एक अधेड़ उम्र का नौकर था। वह रोज देर से सोकर उठता था। उसकी इस आदत से घर वाले परेशान थे। उन्होंने उस नौकर की शिकायत जाकिर हुसैन जी को कर दी और उसे बाहर निकालने के लिए भी कह दिया। इसके जवाब में जाकिर साहब ने केवल यही कहा, उसे समझाओ। सबने उसे समझाया, पर उसके बावजूद उस पर कोई असर नहीं हुआ। परेशान होकर घर वालों ने जाकिर साहब से निवेदन किया कि अब आप ही समझाइए उस नौकर को। अगले दिन सवेरे जाकिर साहब उठे, एक लोटा पानी भरकर उस नौकर के सिर के पास जाकर खड़े हो गए। नौकर तो अभी गहरी निंद्रा में सो रहा था। उसे धीरे से उठाते हुए बोले, उठिए मालिक, जागिए, सवेरा हो गया है, मुँह धो लीजिए, मैं अभी आपके लिए चाय और स्नान के पानी का इंतजाम करता हूँ। इतना कहकर वो चले गए। उधर नौकर परेशान हो गया। वह सोच रहा था, यह क्या हो रहा है, कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ। तभी जाकिर साहब चाय लेकर आते हुए दिखाई दिए। वह आकर बोले, मालिक लीजिए, चाय पीकर स्नान कीजिए। नौकर बहुत घबरा गया, क्षमा मांगते हुए बोला, हुजूर, आज के बाद से मेरे देर से सोकर उठने की शिकायत किसी को नहीं होगी। इस पर जाकिर साहब मुस्कुरा दिए। अगले ही दिन सभी घर वालों के आश्चर्य का ठिकाना न रहा कि वह नौकर सबसे पहले उठकर घर का सारा काम कर रहा था। नौकर जाकिर हुसैन की विनयशीलता से अभिभूत हो गया। जाकिर साहब ने अपने घर के लोगों को समझाया कि व्यक्ति के आचरण में निहित विनम्रता का कमल यही है कि वह सामने वाले व्यक्ति पर बेहद सरलता के साथ अपना प्रभाव डाल देता है। समाज में अपने व्यवहार द्वारा यदि प्रभाव कायम करना है तो जीवन में विनम्रता को स्थान दे। दोस्तों, जीवन में विनम्रता का बहुत महत्व है। यह ऐसा औजार है जहाँ कोई तरकीब काम नहीं आती, वहाँ ये काम आता है।
इसके बिना जीवन अधूरा है। अपने जीवन में विनम्रता को स्थान दीजिए और प्रतिदिन सुबह साढ़े पाँच बजे एक नई कहानी, एक नई उमंग से करे दिन की शुरुआत। तब तक के लिए छोटों से मिले प्यार, बड़ों से मिले आशीर्वाद और भगवान के सहारे के साथ यही कहूँगा, काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ ऐसा कि उदाहरण बन जाए। यह स्टोरी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने इष्ट मित्रों में, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स डालिए और नई नई मोटिवेशनल स्टोरी पाने के लिए प्रेस बेल आइकन।